दोस्तो जैसा कि आप देखी रहे होंगे कि आज इंजिनियरिंग की मदद से अजीब देखने में खतरनाक लेकिन बहुत सेफ इस्ट्रक्चर इंजिनियर दुनिया भर में बना रहे हैं तो आज इनी structures में से हम कुछ सबसे खतरनाक दिखने वाले structures को आपको दिखाएंगे जिनें शायद देख के आपके होश ओड़ जाएं लेकिन दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा इस application के बारे में जान लें अब आप भी पैसे बहुत आसानी से इस app के जरिये कमा सकते हैं और इस app का नाम है रोजधन app दोस्तो आप इसे प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर लें या description में दियो हुए link से डाउनलोड कर सकते हैं और login उसी number से करें जिससे आपने Patreon पे account बनाया हो login करते ही आपको 25 रुपए मिल जाएंगे दोस्तो इस app में वीडियो देखने के तो points मिलते ही मिलते हैं लेकिन अगर आप इसे अपने दोस्तों में refer करेंगे तो हर डाउनलोड के आप 5 रुपए कमा सकते हैं इस app के बारे में जादा जानने के लिए वीडियो के आखरी एक मिनट को जरूर देखें Path of Death क्योंकि पहले तो ये देखो इस जगा पर चलने के लिए इसपेस कितना कम है दोस्तो 230 फीट लंबा ये ब्रिज चाइना के तियानमेन मौंटेन में इस्थित है और ये ब्रिज एक किलो मीटर से भी जादा उपर पहाल के बीच में बना हुआ है दोस्तो यहाँ जाना थोड़ा डरावना तो है लेकिन यहाँ से दिखने वाले नजारे शायद आप दुनिया में कहीं और नहीं देख सकते और यहाँ पे जाने पर आपको अलग से स्लीपर दी जाती है जिसमें आपके पैर या जूतों से काच पे किसी तरह का स्क्रैश ना आए ग्लास सस्पेंशन ब्रिज दोस्तो चाइना के साउथ इस रीजन में इस्थित यह ब्रिज दुनिया का सबसे बड़ा ग्लास सस्पेंशन ब्रिज है और ये ब्रिज भी नैशनल पार्क तियान मेंशन में इस्थित है दोस्तो ये ब्रिज 1400 फीट लंबा और 20 फीट चोड़ा है जब ये ब्रिज बनके तयार हुआ था तो लोगों को भरोसत दिलाने के लिए इस ब्रिज को चेक किया गया जिसमें इस ब्रिज पर हतौले से कई बार मारा गया और कई भारी भारी कार इस ब्रिज से पार भी की गई ये सब होने के बाद इस ब्रिज पे क्रैक भी आया लेकिन इंजिनियर्स ने बताया कि ये क्रैक ब्रिच का कुछ भी नहीं बिगा सकते दोस्तो जादा तर यूनीक ग्लास से बने इस ट्रक्चर चाइना में ही है जैसे अब इस इस ट्रक्चर को देखिए दोस्तो ये दुनिया का सबसे बड़ा ग्लास से बना व्यूपॉइंट है जो की बिजिंग के आसपास स्थित है दोस्तो इस व्यूपॉइंट के 360 डिगरी शेफ होने की वज़ा से आप पूरी वैली को आसानी से देख सकते हैं दोस्तो इंजिनियर्स का इस स्ट्रक्चर के बारे में ये कहना था कि ये पूरी तरह से सेफ है क्योंकि इस स्ट्रक्चर को बनाने में टाइटेनियम, स्टील और बुलेट प्रूफ ग्लास का यूज़ किया गया है इसकाई डेक शिकागो दोस्तो ये जो बिल्डिंग आप वीडियो में देख रहे हैं ये अमेरिका की दूसरी सबसे उची बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग में उब्जर्वेशन डेक 103 फ्लोर पे मौजूद है दोस्तो इस उब्जर्वेशन डेक पे 5 लोग आसानी से आ सकते हैं और ये बालकनी 5 टन से भी जादा वेट आराम से समाल सकती है लेकिन 2014 में इस डेक का ग्लास क्रैक हो गया था और इस ग्लास पे बैठे 4 लोग बुरी तरह से डर गए थे लेकिन मेनेजर ने बताया बालकनी की सिर्फ टॉप लेर ही डेमेज हुई थी और डरने की कोई बात नहीं है दुबई होटल स्यूमिंग पूल दोस्तो दुबई में तो आपको बहुत सी चीजें बहुत ही अजीब और यूनीक देखने को मिल जाएंगी लेकिन ज़रा इस सिर्फ पूल को देखें ये सिर्फ पूल पूरी तरह से काँच का बना हुआ है और ये मौजूद है दुबई के फाइव स्टार इंटरकॉंटिंगल होटल में दोस्तो इस सिर्फ पूल को बहुत ही जादा मजबूत ग्लास से बनाया गया है बहुत ही मुश्किल है और इसलिए ये अपने तरह का एक लौता एलिवेटर है और दुनिया की सबसे लंबी एक्स्टरनल लिफ्ट के साथ सबसे तेज बहारी एलिवेटर भी है दोस्तो इस लिफ्ट की टोटल उंचाई 1070 फीट है और एक बार में एक केबिन में 48 लोग इस से उपर नीचे आ जा सकते हैं और दोस्तो इस लिफ्ट के ऐसी वीर्ड जगा होने की वज़ा से इसमें कई सेफटी सेंसर लगाए गए हैं जिसमें किसी भी खराबी या मुसीबत के समय किसी को कोई नुकसान न पहुचे तो आज की वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो क और सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पे शेयर जरूर करें और हमारे साथ चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहें क्योंकि हम जल्दी नई वीडियो के साथ फिर से आएंगे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद